हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? I hope so आप लोग अच्छे ही होंगे और ऑनलाइन क्लासेस को भी अच्छे से ही आप लोग स्टडी कर रहे हैं और पढ़ रहे होंगे। तो नेक्स्ट वीडियो मैं लेकर आया हूँ फिजिक्स से ही, उसी के आगे का आपका जो अगली हेडिंग है समतल दर्पण द्वारा प्राप्त प्रतिबिंब, तो मैं इसके बारे में आज डिस्कस करने वाला हूँ। तो ये उसी से आगे का टॉपिक है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। एक मैंने यहाँ पे समतल दर्पण लिया हुआ है, और दर्पण क्यों है? क्योंकि इसका एक हिस्सा चमकदार है, ये वाला हिस्सा, और दूसरा हिस्सा पॉलिश किया हुआ है, कलई किया हुआ है, ठीक है। और जब एक हिस्से को हम लोग पॉलिश करेंगे तो दूसरा हिस्सा क्या बन जाएगा? चमकदार बन जाएगा। उसके सामने एक ऑब्जेक्ट रखा गया है, इस ऑब्जेक्ट का नाम है ए बी। इसका प्रतिबिंब हमें आसानी से हमें स्क्रीन पे दिखाई दे सकती है, जैसे कि मिरर होता है। हम किसी पर्दे में नहीं सकते, लेकिन मिरर पे आसानी से इसको देख सकते हैं। और इसकी कुछ प्रॉपर्टी होता है, जिस प्रॉपर्टी के बेस पे मैं स्टेप बाय स्टेप समझाने जा रहा हूँ। पहला है, यह आभासी व सीधा होता है। अब आप देख रहे हैं कि ए ऊपर बी नीचे है, तो इसका प्रतिबिंब भी ए डैश ऊपर है, बी डैश नीचे है, यानी कि ये सीधा है और आभासी है, ये वास्तविक नहीं है। दूसरा है, प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर होता है, मतलब जितना साइज वस्तु का होगा उतना ही साइज प्रतिबिंब का भी बनेगा, दोनों का साइज इक्वल ही होगा। तीसरा है, प्रतिबिंब दर्पण के उतने ही पीछे बनता है जितना पीछे वस्तु रखा गया है, मतलब कि वस्तु की दूरी ये है, इतने दूरी पर वस्तु रखी गई है तो उतना ही प्रतिबिंब उसके पीछे भी बनेगा। अब आगे है, प्रतिबिंब पार्श्व परिवर्तित होता है, यानी कि जो प्रतिबिंब है वो हमेशा उल्टा दिखाई देता है। अगर वस्तु को दाएं साइड रखा गया है तो उसका प्रतिबिंब हमेशा कहाँ दिखाई देगा? बाएं साइड दिखाई देगा। अब आपका नेक्स्ट हेडिंग है गोलीय दर्पण। अब गोलीय दर्पण क्या होता है, मैं एक फिगर के द्वारा इसको समझाने वाला हूँ। अब मैं फिगर बनाने जा रहा हूँ। ये फिगर देखिए, ये एक खोखला गोला मैंने लिया हुआ है, ये कांच का बना हुआ खोखला गोला है। इस खोखले गोले को लेकर अगर हम एक हिस्से का एक साइड काट दें तो ये कुछ पोर्शन ऐसे दिखाई देगा कटा हुआ। अगर इसके इस पोर्शन को हम लोग पॉलिश कर दें, बाहरी सरफेस को पॉलिश कर दें, तो अंदर की जो सतह होगी वो चमकदार हो जाएगा या परावर्तक हो जाएगा। इसका नाम हो जाएगा, नाम मैं बाद बताऊंगा, पहले आप समझ लीजिए। उसके बाद अगर इस पोर्शन को हम ऐसे काटेंगे तो ये कुछ ऐसे दिखाई देगा, तो ये अंदर की तरफ पॉलिश करेंगे तो इससे बाहर का सतह कैसा हो जाएगा? परावर्तक। ठीक है, अब आते हैं परिभाषा पे। तो परिभाषा क्या है? गोलीय दर्पण, गोलीय दर्पण का परावर्तक तल अंदर की ओर या बाहर की ओर वक्रित होता है, जैसे मैंने पिछले फिगर में बताया, या अंदर तरफ होगा या तो बाहर की तरफ होगा। तो उसका सरफेस कैसा होना चाहिए? गोलीय होना चाहिए, चाहे अंदर की तरफ हो चाहे बाहर तरफ, उसे बोलेंगे गोलीय दर्पण। ये जो दर्पण होता है वो दो प्रकार का होता है, एक है अवतल दर्पण, दूसरा है उत्तल दर्पण। जो मैंने पिछले फिगर में बनाया था दर्पण, तो एक उसमें और उत्तल था और एक अवतल, जो कि मैंने यहाँ बनाया हुआ है। ठीक है, अब यही फिगर को मैं यहाँ डिस्कस करने वाला हूँ। तो अवतल दर्पण क्या होता है इसके बारे में जान लेते हैं। अवतल दर्पण, अवतल दर्पण जैसे मैंने बताया आपको कि इसका बाहरी सतह क्या है, पॉलिश है, इसे पॉलिश किया गया है, और अंदर की सतह क्या हो जाएगी, परावर्तक पृष्ठ हो जाएगी। अब परिभाषा क्या है देख लीजिए। गोलीय दर्पण जिसका परावर्तक पृष्ठ अंदर की तरफ हो, परावर्तक पृष्ठ कहाँ का हो, अंदर तरफ, उसे क्या कहेंगे, अवतल दर्पण। इसके जस्ट अपोजिट पॉलिश हमने अंदर तरफ किया हुआ है, परावर्तक पृष्ठ बाहर की तरफ है। परिभाषा क्या है, गोलीय दर्पण जिसका परावर्तक पृष्ठ बाहर की तरफ हो, परावर्तक पृष्ठ कहाँ है, बाहर की तरफ, इसे क्या कहेंगे, उत्तल दर्पण। परावर्तक पृष्ठ अंदर है तो अवतल हो गया, परावर्तक पृष्ठ बाहर है तो उत्तल हो गया। आपकी नेक्स्ट हेडिंग है गोलीय दर्पण में सामान्यतः होने वाले कुछ शब्द। इसके साथ कुछ एक्टिविटी करनी है हमको। एक खोखला गोला है, उस खोखले गोले को लेकर मैंने एक पोर्शन से काट दिया है, जैसे मैंने पहले बताया था। काटने के बाद मैंने इसके एक हिस्से को क्या कर दिया, पॉलिश कर दिया। पॉलिश करने के बाद आपको ये स्ट्रक्चर से दिखाई दे रहा है। इस प्रॉपर्टी के बारे में बच्चों जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि बिना प्रॉपर्टी के जाने, बिना हर एक पॉइंट को जाने आप ना न्यूमेरिकल सॉल्व आसानी से कर पाओगे और ना ही थियरी के बेस पे इसके सारे कॉन्सेप्ट को अच्छे से बता पाओगे। तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको सब बताने वाला हूँ। तो ये तो आपका रहा अवतल दर्पण। अब अवतल दर्पण को ये पोर्शन मैं उत्तल में भी कर सकता हूँ, लेकिन दोनों सेम होंगे, ज़्यादा अंतर नहीं दिखेगा। तो ये अवतल दर्पण है। अवतल दर्पण में जो ये लाइन खींची गई है, इस लाइन को हम लोग बोलते हैं मुख्य अक्ष। क्या बोलते हैं, मुख्य अक्ष। ठीक है, अब ये मुख्य अक्ष ये लाइन से होते हुए कहीं ना कहीं काटेगा, वो यहाँ काट रहा है। जहां भी ये काटता है उसे बोलते हैं हम लोग ध्रुव, जिसको हम लोग पी से प्रदर्शित करते हैं।
अब इस, अगर इस गोले को कहीं पूरा मिला दिया जाए तो एक गोला बनेगा, उस गोले का अपना एक सेंटर होगा। तो ये सेंटर क्या हमारा है? सी है। इस गोले सी का नाम क्या है? वक्रता केंद्र। और जो सी और पी के बीचों बीच हमारा क्या है? फोकस, जिसको एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। एफ और पी के बीच की कुछ दूरी है, उस दूरी का नाम क्या है? एफ। इसे बोलते हैं फोकस दूरी। क्या बोलते हैं? ठीक है, तो उसे क्या बोलते हैं हम लोग? फोकस दूरी। अब इसमें एक है सी और पी के बीच की जो दूरी है वो आर है, इसको हम लोग बोलते हैं वक्रता त्रिज्या। ठीक है, अब इस फिगर के बेस पर मैंने आपको समझा दिया है। अब मैं हर एक पॉइंट को लिखवा कर स्टेप बाय स्टेप एक बार फिर से समझाऊंगा, तब आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। ठीक बेटा, thank you, धन्यवाद।